हेलो एवरीवन, आज हम आपको एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट बताने वाले हैं स्नेक्स के बारे में। और स्नेक्स जो है वो कितने तरीके के होते हैं, कौन पॉइजनस और कौन नॉन पॉइजनस है। साथ ही साथ हम आपको इसको याद करने की ट्रिक भी बताएँगे और इसके अलावा हम ये भी बताएँगे कि अ, कौन से स्नेक्स जो है वो Viviparous हैं और कौन से स्नेक जो है वो Oviparous हैं। अंडे देने वाले और बच्चे देने वाले स्नेक्स के बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। देखिए, सबसे पहले हमने Non-poisonous snake के बारे में डिस्कस करना है। अभी हम एग्जाम्पल बता रहे हैं, किसी वीडियो में हम आपको उसके फीचर्स भी बताएँगे कि कैसे पॉइजनस और Non-poisonous snake को डिस्टिंग्विश किया जा सकता है, ठीक है। तो देखिए, Non-poisonous snake में आ, सबसे लार्जेस्ट और हैवीएस्ट स्नेक जो होता है वो एनाकोंडा होता है, जिसको आप पाइथन अजगर के नाम से भी जानते हो, ठीक है। बोआ जिसको ग्रीन एनाकोंडा के नाम से जानते हैं, टिफ्लोप्स जिसको ब्लाइंड स्नेक के नाम से जानते हैं, डेंड्रोफिस जिसको ट्री स्नेक के नाम से जानते हैं, लाइकोडॉन जिसको वुल्फ स्नेक के नाम से जानते हैं, ठीक है। और जामेंसिस होता है, जामेंसिस जिसको रैटल रैट स्नेक के नाम से जानते हैं या रैटल स्नेक भी कह देते हैं, दो इसको धामिन भी कह देते हैं, ठीक है, धामिन भी कह देते हैं, जामेंसिस होता है। तो ये सब जो है वो नॉन पॉइजनस स्नेक है। देखिए, पॉइजनस स्नेक की एक बहुत सबसे इंपॉर्टेंट खास बात होती है, इनके टेल कंप्रेस्ड होते हैं, फ्लैट होते हैं। कंप्रेस्ड एंड फ्लैट टेल अगर दे दिया है, कंप्रेस्ड एंड फ्लैट टेल, तो ये पॉइजनस स्नेक और जनरली ये सी स्नेक्स का फीचर होता है, ठीक है ना। तो चलिए, हम लोगों ने नॉन पॉइजनस स्नेक देख लिया। नॉन पॉइजनस में पाइथन लार्जेस्ट और heaviest, boa green anaconda, Typhlops जो है blind snake, Dendrophis tree snake, Lycodon wolf snake, Eryx johnii sand boa और जामेंसिस इसको रैटल स्नेक के नाम से जानते हैं। पॉइजनस में जो पॉइजनस स्नेक होते हैं वो दो हैं, न्यूरोटॉक्सिक, कार्डियोटॉक्सिक, या कार्डियोटॉक्सिक को हीमोटॉक्सिन भी कह देते हैं। हीमोटॉक्सिक एक्चुअली हीमोटॉक्सिक का मतलब ये हमारे ब्लड वस्कुलर सिस्टम को अफेक्ट करता है और न्यूरोटॉक्सिक का मतलब ये हमारे नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है। देखिए, न्यूरोटॉक्सिक में नाजा नाजा इंडियन कोबरा है, नाजा हुन्ना किंग कोबरा है, बंगेरस करैत है और हाइड्रोफिस सी स्नेक्स हैं, ठीक है। तो ये न्यूरोटॉक्सिक है। कार्डियोटॉक्सिक में वाइपर्स है, पिट वाइपर्स, पिटलेस वाइपर, ठीक है, पिट वाइपर और पिट वाइपर्स और पिटलेस वाइपर। जो पिट वाइपर है एंसिस्ट्रेडॉन है और पिटलेस वाइपर वाइपेरा रसेलाई है, ठीक है, वाइपेरा रसेलाई।
तो पिट वाइपर जो है एंसिस्ट्रोडॉन है, पिटलेस वाइपर क्या है, वाइपेरा रसेलाई है। अब सवाल ये है कि इसको कैसे याद किया जाए, ठीक है, इसको कैसे याद किया जाए, तो हम एक बहुत अच्छा ट्रिक आपके लिए बनाए हैं। ट्रिक है, देखिए एक डॉक्टर विपिन है जो कि कार्डियोलॉजिस्ट है, इनका नाम है विपिन। तो डॉक्टर कार्डियोलॉजिस्ट विपिन नर को कोबरा बनाते हैं, नर को कोबरा बनाते हैं। तो देखिए कार्डियोलॉजिस्ट से कार्डियोटॉक्सिक या हीमोटॉक्सिक वाइपर, वाइपर जो है ये कार्डियोलॉजिस्ट मतलब कार्डियोटॉक्सिन है या हीमोटॉक्सिक मतलब हमारे ब्लड वेस्कुलर सिस्टम को अफेक्ट करता है। न्यूरोटॉक्सिक, नर से न्यूरोटॉक्सिक, कोबरा मतलब इंडियन कोबरा, किंग कोबरा, बनाते से भंगेरस मतलब बनाते से भंगेरस मतलब करैत, और है से हाइड्रोफिस, हाइड्रोफिस और एनहाइड्रिना सी स्नेक। तो इंडियन कोबरा, किंग कोबरा, करैत और सी स्नेक्स ये न्यूरोटॉक्सिक है। वाइपर क्या है, कार्डियोटॉक्सिक है, ठीक। बाकी जो ये वाली लिस्ट हमने बताई ये क्या है, नॉन पॉइजनस है। क्लियर है, ये वाली जो लिस्ट है वो नॉन पॉइजनस है। तो आई होप कि आपको ये ट्रिक से एकदम हमेशा के लिए याद हो जाएगा। कार्डियोलॉजिस्ट बिपिन मतलब वाइपर जो है वो क्या है आपका, आपका कार्डियोटॉक्सिक है, ठीक। अब आते हैं हम सी स्नेक मतलब जो ऐसे स्नेक्स जो वीवी पैरस हैं। देखिए वीवी पैरस को याद करने के लिए हमने एक, अब उसी, उसी शब्द से हमने एक सेंड, आ, वो निकाल लिया है ट्रिक। वीवी पैरस मतलब बच्चे देने वाले, वी से वाइपर, ठीक है, पैरस का यू और एस आ रहा है, यू फॉर यूरोपेल्टिस, इसे रफ टेल्ड स्नेक, ये भी नॉन पॉइजनस है, यू से यूरोपेल्टिस, एस से सी स्नेक, और इस पी को आप बी बना दो बोआ। देखिए पाइथन बोआ में यही अंतर होता है, पाइथन ओवीपेरस होता है, बोआ Viviparous होता है, ठीक है। तो वी बी है ना, वी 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 बी पैरस है ना, वी वी पैरस, तो वीवी पैरस में जो पी है उसको बी बना दो, बोआ हो गया, वी से वाइपर हो गया, और लास्ट के यू और एस से निकाल लो आप, यू से यूरोपेल्टिस हो गया मतलब रफ टेल्ड स्नेक, ये भी नॉन पॉइजनस है, और सी स्नेक पॉइजनस। तो देखिए बोआ और यूरोपेल्टिस नॉन पॉइजनस स्नेक है, ये भी वीवी पैरस है, और वाइपर और सी स्नेक पॉइजनस है, ये भी वीवी पैरस है। तो आई होप कि बाकी सब क्या है, ओवी पैरस है। तो आई होप आपको वीवी पैरस, Oviparous snake और पॉइजनस नॉन पॉइजनस स्नेक, इसके अलावा आप कह सकते हो कि कार्डियोटॉक्सिक, हीमोटॉक्सिक स्नेक, एक ही वीडियो में सब आपको समझ में आ गया होगा, बहुत बेनिफिशियल होगा आपको। तो सभी को जो है आप लोग सभी लोग इसको नोट कर लीजिए। सभी को शुभकामनाएं, अगले किसी वीडियो में अच्छी इन्फॉर्मेशन के साथ मिलेंगे, और तब तक के लिए सभी को बाय।